नमस्कार दोस्तों, आज हम Automobile Vehicle में कुछ इंपॉर्टेंट टर्म्स की बात करेंगे जो एग्जाम्स में बहुत काम आती हैं। ऑब्जेक्टिव टाइप जो एग्जाम्स हैं उनमें ये बहुत बार क्वेश्चंस आते हैं, तो उनके बारे में आज डिस्कस करेंगे। ये बहुत ही सिंपल थिंग्स होती हैं, लेकिन काफी बार हम इनमें प्रॉब्लम्स फेस करते हैं। तो सबसे पहले बात करते हैं उस Automobile Vehicle में इंपॉर्टेंट टर्म में sprung weight. Sprung weight कौन सा वेट होता है? ये जो है टोटल बॉडी का वेट, जो व्हीकल की बॉडी है उस बॉडी का वेट, जो चेसिस सिस्टम है जिसपे वेरियस कंपोनेंट्स लगे रहते हैं। इससे बात करें तो जैसे गियर है, गियर बॉक्स, जैसे हमारे पास वहां पे क्लच है और Propeller shaft है, तो वेरियस टाइप्स ऑफ कंपोनेंट्स को जो होल्ड करता है। और जो सस्पेंशन स्प्रिंग होती है उसका जो वेट होता है, सस्पेंशन स्प्रिंग से मीनिंग जो रोड शॉक्स को एब्जॉर्ब करती है, जो वाइब्रेशन को एब्जॉर्ब करती है और आसानी से व्हीकल को बचाती है, व्हीकल के वेरियस कंपोनेंट्स को बचाती है और पैसेंजर्स को कंफर्ट जोन का एहसास कराती है। मींस जैसे बाइक में शॉकर होते हैं तो वहां पे वो कंफर्टेबिलिटी के लिए यूज किए जाते हैं, कंपोनेंट्स को बचाने के लिए यूज किया जाता है वो शॉकर। तो सेम ऐसे ही व्हीकल के लिए सस्पेंशन जो स्प्रिंग है, जो सस्पेंशन सिस्टम होता है, वो भी बाइक वाला ही फंक्शन करता है। मींस एक तरह से एब्जॉर्बर का फंक्शन करता है जो रॉड शॉक्स को एब्जॉर्ब करता है। जब रॉड अनइवन सरफेस होता है तो उसमें प्रॉब्लम्स आती हैं, तो वो प्रॉब्लम सभी आसानी से ये एब्जॉर्ब करता है उन चीजों को और उस पूरे कंप्लीट लोड को और उन वाइब्रेशंस को एक्सेल पे नहीं पहुंचने देता। इससे हमारा व्हीकल स्मूथली रन करता है। तो sprung weight क्या हुआ? हम sprung weight की बात कर रहे थे, जो कंप्लीट जो बॉडी है व्हीकल की उसका वेट, चेसिस जो है, चेसिस के जो सिस्टम्स लगे उनका वेट, और जो सस्पेंशन स्प्रिंग लगाई जाती है उस सस्पेंशन स्प्रिंग का वेट। मींस यहाँ पे अगर फिगर में हम बात करें तो ये बॉडी है यहाँ पे, और ये जो चेसिस सिस्टम लगा हुआ है, इस चेसिस सिस्टम के ऊपर हमारी बॉडी लगी हुई है और यहाँ पे ये सस्पेंशन स्प्रिंग है। तो इन सभी का वेट क्या कहलाएगा? Sprung weight. दूसरी टर्म क्या होती है? Unsprung weight. Unsprung weight से मीनिंग क्या है? इनका डिफरेंस, मींस ये वाली थिंग और ये वाली थिंग का difference, difference of total weight of vehicle, vehicle का जो वेट है वो और जो sprung weight है। Sprung weight से मीनिंग जिसमें वेट ऑफ बॉडी है, चेसिस है और सस्पेंशन स्प्रिंग है, तो इसका और जो बाकी जो व्हीकल का जो वेट बच गया वो कंप्लीटली उसको हम बोलेंगे unsprung weight.
नेक्स्ट है हमारे पास brake dip. Brake dip से क्या मीनिंग है? जब व्हीकल कंटिन्यूअसली रन कर रहा है और अचानक से व्हीकल पे ब्रेक लगाए एकदम से, तो जब ब्रेक लगाते हैं तो व्हीकल हमारा आगे की साइड से थोड़ा डिप होता है। ये आगे का जो सिस्टम रहेगा ये डिप रहेगा। ये डिप क्यों होगा? क्योंकि जो एब्जॉर्बर रहेगा, मींस जो सस्पेंशन स्प्रिंग रहेगी, वो थोड़ा प्रेस होने की कोशिश करेगी। जो फ्रंट में जहां पे सस्पेंशन स्प्रिंग है जो एक्सल के ऊपर लगी रहेगी, वो कंप्रेस होने की कोशिश करेगी। जब कंप्रेस होने की कोशिश करेगी तो उससे क्या होगा, व्हीकल आगे की साइड से डिप होगा। तो उस डिप कंडीशन को जब ब्रेक सप्लाई करेगा ड्राइवर और जब स्प्रिंग कंप्रेस होगी तो उसको हम बोलेंगे brake dip. लास्ट है wind up. Wind up से मीनिंग क्या है? जो फ्रंट लिफ्ट पोजीशन होती है, फ्रंट लिफ्ट पोजीशन से मतलब जब व्हीकल हमारा रन करेंगे स्टार्टिंग में एकदम से जब रन करते हैं तो रन करते थोड़ा आगे से उठने की कोशिश करता है, मींस व्हील्स नहीं उठेंगे, लेकिन जो बीच का गैप रहेगा, बीच का गैप का मतलब जहां पे सस्पेंशन सिस्टम लगाया जाता है और ऊपर व्हीकल की जो चेसिस सिस्टम और चेसिस सिस्टम से ऊपर हमारा जो बॉडी रहती है ये थोड़ा सा अप होने की कोशिश करती है। मींस जब स्टार्टिंग ड्राइवर का टॉर्क रहता है, ड्राइविंग टॉर्क जब रहता है, एकदम से जब व्हीकल रन करेगा स्टार्टिंग पोजीशन पे तो व्हीकल आगे से थोड़ा लिफ्ट होगा। तो उस लिफ्ट कंडीशन को, उस फ्रंट लिफ्ट पोजीशन को हम बोलेंगे wind up. तो ये दोस्तों चार टर्म्स हैं जो बहुत बार मल्टीपल चॉइस क्वेश्चंस में आती हैं, बहुत एग्जाम्स में आती हैं, बहुत इंपॉर्टेंट टर्म्स हैं, लेकिन अगर इनको देखें तो Automobile Vehicle में बहुत ही सिंपली होती है। तो ये थे दोस्तों sprung weight, unsprung weight, brake dip और wind up. Thank you दोस्तों।